नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज सात जून सुबह छह बजे राजस्थान की खास खबरें। भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा के घर पर दिल्ली में अहम बैठक हुई। इसमें अमित शाह और राजनाथ सिंह समेत भाजपा के बड़े नेता पहुंचे। बैठक में नई सरकार बनाने और शपथ ग्रहण की तैयारियों पर चर्चा हुई। वहीं बीजेपी के नए सांसदों की जयपुर में होने वाली बैठक कैंसिल हो गई। पार्टी सूत्रों का कहना है कि अब सब कुछ दिल्ली में तय होगा। सभी सांसद दिल्ली पहुंच गए हैं। वहीं कांग्रेस के नवनिर्वाचित सांसदों ने भी पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ सोनिया राहुल से मिलने का समय मांगा है। दोनों ही पार्टी के मुख्यालयों पर सियासी हलचल भी बढ़ गई है। राजस्थान से दोनों ही पार्टी के प्रमुख पदाधिकारी भी दिल्ली पहुंचे हैं। दिल्ली में अब नई सरकार के गठन तक सियासी हलचल तेज रहेगी। मंत्री बनने के दावेदार सांसद भी दिल्ली पहुंच रहे हैं। बीजेपी के मौजूदा सियासी हालातों को देखते हुए लॉबिंग भी शुरू हो गई है। राज्य सड़क विकास एवं निर्माण निगम लिमिटेड के chief project manager R K Luthra के तीनों बैंक लॉकर अब घूस कांड का राज उगलेंगे। हालांकि एसीबी बैंक लॉकरों को नहीं खोल पाई थी। डीजी डॉक्टर रवि प्रकाश मेरड़ा ने बताया कि लूथरा की पत्नी ने तबीयत सही नहीं होना बताया था। ऐसे में एसीबी अब किसी एक परिजन की मौजूदगी में बैंक लॉकर खोलेगी। लॉकर में नकदी, जेवर व प्रॉपर्टी संबंधी दस्तावेज मिल सकते हैं। वहीं एसीबी टीम गिरफ्तार प्रोजेक्ट डायरेक्टर सियाराम चंद्रावत, लक्ष्मण सिंह और सेवानिवृत्त सहायक लेखा अधिकारी हाल सलाहकार मुख्य प्रबंधक महेश चंद गुप्ता से घूस के संबंध में पूछताछ कर रही है। एसीबी आरएसआरडीसी दफ्तर में भी सर्च कर घूस से संबंधित फाइलों को जब्त करेगी। एसीबी ने झालाना स्थित आरएसआरडीसी के ऑफिस में कार्रवाई करते हुए घूसखोर अधिकारियों को एक पॉइंट बीस लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया था। भाजपा की जगह एनडीए सरकार बनने की प्रक्रिया के बीच यह भी चर्चा है कि इस बार केंद्र में प्रदेश का प्रतिनिधित्व कम होगा। सियासी इतिहास के आंकड़े देखें तो केंद्र में गठबंधन सरकार के दौरान राजस्थान से दो या तीन मंत्री होते हैं। इस बार भी ऐसा संभव है। मालूम हो कि दो हज़ार चौदह में पूर्ण बहुमत वाली पहली मोदी सरकार में दो मंत्री बनाए, बाद में तीन और मंत्री बनाए गए। दो हज़ार उन्नीस में दूसरे कार्यकाल में यह संख्या लोकसभा स्पीकर ओम बिरला सहित पाँच रही। भाजपा संगठन के अनुसार केंद्र में मंत्री बनाने का इस बार चार एक का फॉर्मूला होगा, यानी चार सांसदों पर एक मंत्री। इससे भी प्रदेश से तीन मंत्री संभव हैं। केंद्र में भाजपा की अट्ठावन से साठ मंत्री तक होने चाहिए। सांसदों की संख्या के आधार पर देखें तो नियमानुसार करीब अस्सी मंत्री केंद्र में बनाए जा सकते हैं। इसमें साठ से सत्तर सबसे बड़े दल रहते हैं।
डीजीजीआई जयपुर जोनल यूनिट ने करोड़ों के फर्जीवाड़े का खुलासा किया है। दो फर्मों ने विभिन्न बैंकों में 19 खाते खोलकर लगभग 1800 करोड़ के लेन देन किए गए। लगभग 800 करोड़ का नगद निकासी की गई। डीजीजीआई ने खुफिया जानकारी विकसित कर कार्रवाई को अंजाम देते हुए दोनों मास्टरमाइंड आरोपियों अंकित बंसल और राजेश गोयल को गिरफ्तार किया है। संदिग्ध फर्जी आईटीसी लाभार्थी ने बैंक खाते में पर्याप्त राशि हस्तांतरित की है। फर्मों के बैंक खातों में राशि भेजी जा रही थी। भारी मात्रा में रोज नगद की निकासी की जा रही थी। बिना किसी सामान और सेवाओं की आपूर्ति के अड़तीस करोड़ से ज्यादा टैक्स और 700 करोड़ रुपए से ज्यादा की नकली आईटीसी का लाभ उठाया गया। 19 बैंक खाते अस्थायी रूप से कुर्क किए गए हैं। 4.01 करोड़ रुपए की राशि जब्त की गई है। दोनों ने स्वीकार किया है कि दोनों ने मिलकर एक सिंडिकेट के रूप में काम किया और सरकारी राजस्व को चूना लगाया है। राजधानी जयपुर के सदर थाना क्षेत्र में एक युवक एम्स में नौकरी लगाने का झांसा देकर 15 लाख रुपए की ठगी करने का मामला सामने आया है। इस संबंध में पीड़ित नारायण सरोवर निवासी अरविंद सिंह ने सदर थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई है। रिपोर्ट में बताया कि चूरू निवासी पंकज व प्रमोद ने मिलने के बहाने रेलवे स्टेशन के पास एक होटल में बुलाया, जहां पर आरोपियों ने पीड़ित को एम्स में नौकरी लगाने का झांसा दिया। आरोपियों की बातों में आकर दोनों को 15 लाख रुपए दे दिए। उसके बाद आरोपियों ने ना तो उसकी नौकरी लगाई और ना ही पैसे वापस लौटा रहे हैं। पीड़ित की शिकायत पर पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है। बूंदी के करवर थाना क्षेत्र में एक यूट्यूबर गायक का अपहरण कर फिरौती मांगने के मामले में पुलिस ने घटना के 36 घंटे के भीतर छह युवकों 18 वर्षीय गोलू, 29 वर्षीय जय सिंह, 19 वर्षीय विक्रम सिंह निवासी सवाई माधोपुर, 26 वर्षीय खेमचंद निठारवाल और 19 वर्षीय विक्रम घुसलिया निवासी जयपुर ग्रामीण और 19 वर्षीय अनिल कुमार निठारवाल निवासी नीमका थाना को गिरफ्तार किया है। एक आरोपी फरार है। पुलिस ने वारदात के लिए काम में ली गई बिना नंबर की स्कॉर्पियो भी जब्त की है। एसपी हनुमान प्रसाद ने बताया कि थाना अधिकारी राजाराम के नेतृत्व में गठित पुलिस टीम ने यह कार्रवाई की। तीन जून को फरियादी आकाश निवासी केदारा की झोपड़िया ने दी रिपोर्ट में बताया कि आरोपियों ने गाने बनाने का झांसा देकर करवर बुलाया और गाड़ी में डालकर किडनैप कर सवाई माधोपुर की ओर से ले गए। रास्ते में मारपीट कर पंद्रह लाख की फिरौती मांगी और मोबाइल से दस हजार रुपये ट्रांसफर कर लिए थे। जोधपुर ग्रामीण के रहने वाले एक व्यक्ति को सोना बेचने के नाम पर तांबे का आइटम देकर ठगी करने का मामला चामू थाने में सामने आया है। स्वरूप राम नाई निवासी कनोडिया पुरोहितान ने बताया कि वह गुजरात के मेहसाणा में हलवाई का काम करता है। मेहसाणा बस स्टैंड पर उसे देवाराम नामक व्यक्ति मिला। इस दौरान उसने अपने नंबर दिए। देवाराम ने उसे फोन कर बताया कि उसके घर पर खेत में काम करने के दौरान खुदाई करते समय सोने के बहुत सारे हार मिले हैं, उसे पैसे की ज़रूरत है, इसलिए आपको हार दिखा देता हूं। उसने 25 लाख रुपए की ज़रूरत बताई। 15 मई को देवाराम उसके गांव कनोडिया पुरोहितान आया और सोने के आभूषण का हार बताया, जिसका वजन करीब दो किलो था।
उसकी बातों में आकर उसने छह बीघा जमीन बेचने से मिले पंद्रह लाख रुपए उसे दे दिए। बाद में तीन दिन बाद सुनार के पास जाकर चेक करवाया तो पता चला कि वह तांबे का हार है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। श्रीगंगानगर जिले में न्यूजीलैंड भेजने के नाम पर लाखों रुपए हड़पने का मामला सामने आया है। सूरतगढ़ सिटी थाना पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार वार्ड नंबर आठ में रहने वाले राजपाल जाट ने उदयपुर निवासी प्रशांत जैन के खिलाफ दी रिपोर्ट में बताया कि उसे न्यूजीलैंड जाना था। इसी दौरान उसने उदयपुर निवासी प्रशांत जैन से संपर्क किया। प्रशांत का उदयपुर में हॉलीडे नाम व ट्रेवल्स एजेंसी है। उसने बताया कि वह केवल चार लाख उनतीस हजार रुपये में उसको न्यूजीलैंड भेज देगा। उसकी बातों पर विश्वास होने पर उसने प्रशांत को अलग अलग समय में कुल चार लाख उनतीस हजार रुपये का भुगतान कर दिया। राजपाल का आरोप है कि प्रशांत जैन ने रुपए लेने के बाद उसको ना तो न्यूजीलैंड भेजा और न ही रुपए लौटाए। पुलिस मामले की जांच कर रही है। राजस्थान हाईकोर्ट ने कृषि विभाग से रिटायर एग्रीकल्चर सुपरवाइजर की मौत के बाद 70 साल की पत्नी को फैमिली पेंशन सहित अन्य परिलाभ नहीं देने पर कृषि सचिव, निदेशक कृषि विपणन बोर्ड जयपुर सहित कृषि उपज मंडी समिति हनुमानगढ़ को नोटिस जारी कर जवाब देने के लिए कहा है। साथ ही मामले की सुनवाई 16 जुलाई को तय की है। जस्टिस समीर जैन ने यह निर्देश रुकमा देवी की याचिका पर दिया। अधिवक्ता विजय पाठक ने बताया कि प्रार्थिया के पति लल्लू राम की रिटायरमेंट के समय कृषि विभाग ने उसे नो ड्यूज व विभागीय जांच नहीं होने का प्रमाण पत्र तो जारी कर दिया, लेकिन पेंशन व पेंशन परिलाभ नहीं दिए। पति का अगस्त 2022 में निधन हो गया, लेकिन विधवा पत्नी को फैमिली पेंशन नहीं दी। सोशल मीडिया पर दोस्ती कर युवक ने नौकरी का झांसा देकर एक युवती को जयपुर से अलवर बुलाया। इसके बाद होटल में ले जाकर अपने दो साथियों के साथ मिलकर युवती से गैंगरेप कर डाला। पीड़िता ने घटना के संबंध में शहर के एक पुलिस थाने में रिपोर्ट दी। जानकारी के अनुसार जयपुर निवासी 20 वर्षीय युवती ने दी रिपोर्ट में बताया कि सोशल मीडिया के जरिए उसके अलवर निवासी साहिल नामक युवक से दोस्ती हुई। साहिल ने उसे अलवर में जॉब दिलाने की बात कही और अलवर बुलाया। रेलवे स्टेशन से साहिल उसे बाइक पर बैठाकर एनईबी ले गया। वहां कार लेकर उसके दो साथी खड़े मिले। वहां से तीनों युवक उसे कार में बैठाकर 200 फीट रोड स्थित एक होटल में ले गए, जहां तीनों ने बारी बारी से दुष्कर्म किया। इसके बाद उसे छोड़कर चले गए। घटना के बारे में किसी को बताने पर जान से मारने की धमकी दी। पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी युवकों की तलाश शुरू कर दी है। बीकानेर के राष्ट्रीय राजमार्ग बासठ पर खारा गांव के पास बजरी से भरे डंपर ने एक बाइक को टक्कर मार दी। इससे बाइक सवार चाचा भतीजे गंभीर घायल हो गए। दोनों को उपचार के लिए पीबीएम अस्पताल के ट्रॉमा सेंटर में भर्ती करवाया गया, जहां चाचा ने दम तोड़ दिया। पुलिस के अनुसार खारा निवासी मघाराम कांटिया अपनी भतीजी टीना के साथ गांव की तरफ आ रहे थे। इसी दौरान बीकानेर की तरफ से आ रहे बजरी से भरे डंपर ने बाइक को टक्कर मार दी। खारा टोल प्लाजा की एम्बुलेंस ने राहगीरों की मदद से घायलों को पीबीएम अस्पताल पहुंचाया, जहां मग्गाराम कांटिया की मौत हो गई। लड़की टीना की हालत गंभीर है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है।